हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। अफगानिस्तान ने इतिहास रच दिया है। सात विकेटों से अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को मात दी है और इससे ज्यादा शर्मसार और क्या ही होगा कि बाबर आजम की गैर मौजूदगी में पीएसएल के भर भर के टैलेंट आ रहे थे बल्लेबाजी और गेंदबाजी करने, लेकिन सबका चकनाचूर हो गया परफॉर्मेंस। इतनी ज्यादा घटिया परफॉर्मेंस पाकिस्तान ने शायद ही कभी दी होगी, क्योंकि आज जो है अफगानिस्तान ने एक बड़े मुकाबले में टीम को हराया है। अब आप ये लोग बोलेंगे कि यार ये जूनियर टीम है, ये इनएक्सपीरियंस टीम है, तो जब यही खिलाड़ी पीएसएल में बड़े-बड़े गेंदबाजों के खिलाफ रन्स बना रहे थे तब आपका कहा गया था यंग प्लेयर, तब तो कोई यंग प्लेयर नहीं। अब हार गए तो आप बोल रहे हैं कि यंग प्लेयर है, इनएक्सपीरियंस्ड प्लेयर है। ओ भैया ये दोगलापन क्यों? चलो भैया इस पे बाद में बात करेंगे, हम पहले जो आपको बता देते हैं मुकाबले में हुआ क्या क्या। पाकिस्तान की टीम के बल्लेबाजों की आज भी खटिया खड़ी कर दी अफगानिस्तान के गेंदबाजों ने। सईम अयूब जीरो रन डक बनाकर आउट हुए हैं। मोहम्मद हारिस पंद्रह रन नौ गेंदों का सामना किया। अब्दुल्ला शफीक तो इतिहास पे इतिहास बना रहे हैं भाई। चार मैच में ये डक पर आउट हुए हैं, एक बार फिर से आज गोल्डन डक पर आउट हुए हैं। पिछले मैच में डक पर आउट हुए थे क्योंकि पिछले मैच में दो गेंदों का सामना किया था तो उसे गोल्डन डक आप नहीं कह सकते हैं। तैयब ताहिर जो है तेरह रन बनाए, जबकि इमाद वसीम ने एक शानदार ऐतिहासिक इतनी जबरदस्त स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की कि क्या ही बताए। संतावन गेंदों का सामना किया, चौसठ रन की पारी खेली, नाबाद पारी खेली और इस दौरान उनका स्ट्राइक रेट 112 का रहा है। इसके अलावा गेंदबाजी की मैं बात करूं तो फजल हक फारूकी ने दो विकेट लिए, नवीन उल हक, राशिद खान और करीम जनात को एक एक विकेट मिला। इसके बाद जब बल्लेबाजी करने के लिए उतरी अफगानिस्तान की टीम तो अफगानिस्तान की टीम ने सात सात विकेट से मुकाबला अपने नाम कर लिया, तीन ही विकेट गंवाए, जिसमें से रहमानुल्लाह गुरबाज ने चौवालीस रन, इब्राहिम जादरान ने अड़तीस रन, नजीबुल्लाह जादरान ने बाईस गेंदों में तेईस रन और मोहम्मद नबी ने नौ गेंदों में चौदह रन की पारी खेलकर अपनी टीम को जीत दिला दी है। जीत के सबसे बड़े जिम्मेदार, सॉरी, इस हार के सबसे बड़े जिम्मेदार, पाकिस्तान की हार के सबसे बड़े जिम्मेदार कौन है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा।